बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम बनाएंगे एक फ़्रॉक डिज़ाइन जो कि एक baby frock होगा। तो उसके लिए हमने ये एम्ब्रॉयडरी वाली नेट ली है, ये आप देख सकते हैं, और हमने इसके साथ ब्लू कलर का पीस लिया है और हमने ये लेस ली है। तो वीवर्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। ये हमने इस कपड़े को डबल फोल्ड करके बिछा लिया है। हम सबसे पहले इसकी लेंथ देखेंगे, जो कि हमने पेटी से नीचे वाला हिस्सा जो इसका घेर है उसकी लंबाई देखनी है। हमने इसको तैयार पंद्रह इंच करना है, तो हम पाँच से छः इंच इसको, आप दस इंच भी लंबाई में रख सकते हैं। और अगर आप फुल घेर की बनाना चाहें तो भी आप बना सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, हम इसके घेर की जो है मेजरमेंट कर रहे हैं। ये देखें वीवर्स, ये हमने इसको फोल्ड करके बिछा लिया है और अब हमने इसकी डबल तह लगानी है। और फिर हम इसे देखेंगे कि हम अपने घेर की जो लंबाई है पेटी से नीचे वाले हिस्से की, उसको हमने कितना रखना है। उसको हमने पंद्रह इंच तैयार करना है। हमने बाईस इंच अपने फ़्रॉक को तैयार करना है, जिसके लिए हम सात इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। आठ इंच की हम पेटी लगाएंगे, क्योंकि ये एक baby frock है तो हम ये पीस बाईस इंच पे उतार रहे हैं। हमने इसे डबल फोल्ड किया और फिर इसे कटिंग किया।
तो वीवर्स, ये आप देख सकते हैं। अब हम इसकी जो हमने ऊपर पेटी लगानी है उसको कटिंग करेंगे। हम इसकी चौड़ाई देखेंगे और इसकी लंबाई, क्योंकि ये हमारे अपने सूट से बचे हुए पीसीज हैं। इसको हम आपको दिखा रहे हैं कि आप भी अपने बचे हुए सूट के पीस से डिज़ाइनिंग के साथ एक बहुत ही प्यारा अपने बच्चों, अपने baby frock बना सकते हैं बच्चों के लिए। ये देखें वीवर्स, ये हमने इसकी तीरे की कटिंग की है, कंधे की कटिंग और तीरे से हम हल्का सा कटिंग करेंगे और आठ इंच हम इस पेटी को तैयार रखेंगे। और ये हमें जो हमने कंधे की कटिंग की थी वो हम थोड़ा सा इसमें, आप चाहें तो इसमें जोड़ लगा सकते हैं कि आपके बच्चे की फ़िटिंग जो है वो बहुत ठीक से पूरी आए। ये देखें वीवर्स, ये हमने पेटी को ऊपर रखा और हमने अपने पीस को देखा कि हमने बाईस इंच अपना फ़्रॉक तैयार करना है और फिर हम इससे नीचे सात इंच रखेंगे। एक इंच हमने एक्स्ट्रा लिया सिलाई का, जो कि हमारा तेईस इंच हो गया। और इसके नीचे हम सात इंच जो हमारा कपड़ा बचा है उस पर निशान लगाएंगे। ये हमने दोनों पीस बराबर लंबाई में लिए हैं, ये आप देख सकते हैं। फिर हम इस ऊपर वाले फ्रंट के हिस्से को, इसको हम टेल की शेप देंगे और फिर इसे कटिंग कर देंगे इसी गोलाई में। ये आप देख सकते हैं, ये हमने नीचे वाले हिस्से में निशान नहीं लगा के कटिंग करना उसको। वीवर्स, ये ऊपर वाला हिस्सा हमने एक पीस उसको कटिंग कर दिया, ये आप देख सकते हैं। ये हमारा baby frock जो कि टेल होगा उसको हम तैयार करेंगे।
ये आप देख सकते हैं। अब हम इसकी पेटी वाली साइड पे ऊपर जो हम अटैच करेंगे उस पे हम प्लेट डालेंगे। ये देखें, ये कितना खूबसूरत लग रहा है, क्योंकि ये एक टेल फ्रॉक होगा। और इसके ऊपर वाले हिस्से पे हम आमने सामने प्लेट्स डालेंगे। ये आप देख सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हम इस पूरे पीस में प्लेट डालेंगे और फिर इसे हम पेटी के साथ अटैच करेंगे। तो चलिए आइए अब हम इसमें प्लेट्स डालते हैं। ये देखें वीवर्स, ये हमने दरमियान में कट लगाया है और फिर हम इसके एक साइड से शुरू करेंगे, जो कि हम कट की तरफ इसको प्लेट डालेंगे और फिर इसी तरह से हम दूसरी साइड पे भी प्लेट डालेंगे। इन प्लेट का रुख जो है वो आमने सामने होना चाहिए। ये आप देख सकते हैं। तो ये देखें व्यूअर्स, ये हमने प्लेट्स डाल लिए हैं, ये बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। अब हम इसको इस पेटी के साथ अटैच करेंगे। ये आप देख सकते हैं। और इसका हम गला कटिंग करेंगे और इसको बनाएंगे। फिर उसके बाद हम इसकी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो ये देखें व्यूअर्स, ये हमने इसका गला भी बना लिया है, जो कि हमने बेशेप रखा है और साइड से हमने कट रखा है जिस पे हम बटन लगाएंगे। ये देखें, ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ये आप देख सकते हैं।
तो वीवर्स, अब हम इस पेटी की सिलाई के ऊपर लेस लगाएंगे। ये आप देखें, वो हमने इसकी पेटी पे लेस लगा ली है। अब हम इसकी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे और फिर इसे नीचे से फोल्ड करेंगे। तो वीवर्स, ये आप देख सकते हैं, ये हमारा टेल फ्रॉक है जो कि बहुत ही खूबसूरत है। तो ये देखें वीवर्स, ये हमारा फ्रॉक बिल्कुल तैयार है। ये बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन आप ख़ुद भी तैयार कर सकती हैं। ये थी हमारी आज की वीडियो। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल Fashion Trend को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो के लिए देखते रहें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।